श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि 5 फरवरी 2022 को वसंत पंचमी है और वसंत पंचमी एक ऐसा दिन है जो कि सरस्वती मैया का माना जाता है। और सरस्वती मैया कौन है? ज्ञान की देवी हैं। सरस्वती मैया आपको ज्ञान देती हैं, उनके बिना आप कुछ भी नहीं हैं। उनके ज्ञान की वजह से ही आप जो आज आप काम कर रहे हैं, जिस जगह पर भी हैं आप लोग, सिर्फ उन्हीं की वजह से हैं। तो इसलिए वसंत पंचमी का दिन बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो कि इस समय पढ़ाई कर रहे हैं या जो इस समय जो है अपने बड़े मुकाम पर पहुंच गए हैं, उनके लिए इस दिन का महत्व बहुत बढ़ जाता है। उस दिन इन्हें जो है सभी लोगों को जो है सरस्वती मैया की भक्ति आराधना अवश्य करना चाहिए, सरस्वती मैया को भोग अवश्य लगाना चाहिए। साथ ही दोस्तों, इस दिन आप एक ऐसा उपाय कर सकते हैं जिस उपाय को करने से अगर आपका कोई काम है जो कि नहीं हो रहा है, आप चाहते हैं कि भाई वो काम जो है जो होने वाला है वो आपके अंडर में आए, ठीक है, मतलब आप उस पूरे काम के मालदार बने, हकदार बने, तो आपको एक उपाय करना चाहिए। दोस्तों, श्री पंडित प्रदीप मिश्रा जी ने बताया है कि अगर आप लोग वसंत पंचमी के दिन, मतलब 5 फरवरी 2022 को वसंत पंचमी के दिन अगर आप लोग 108 फूल, कौन से फूल? सरसों के फूल, 108 सरसों के फूल अगर शिव जी के शिवलिंग के ऊपर एक एक करके अर्पित करते हैं तो निश्चित ही आपका वह काम पूरा अवश्य हो जाएगा जिस काम को आप चाहते हैं कि वो आपके हक में हो, आपके हक में कोई फैसला आए तो वो काम आपका अवश्य हो जाएगा। जैसे कि आप कोई जॉब करते हैं, आप चाहते हैं कि भाई कोई प्रोजेक्ट आपको मिलने वाला है तो वो आपके हक में ही आए, आपके हक में फैसला आए, तो उस जगह पर आप इस उपाय को कर सकते हैं। या आपकी कोई मनोकामना है जो कि आप चाहते हैं कि भाई वो पूरी हो और सच्चे मन और श्रद्धा से आप उसके लिए मेहनत भी कर रहे हैं, तो उस जगह पर भी आप लोग बसंत पंचमी के दिन 108 सरसों के फूल एक एक करके शिव जी के शिवलिंग पर चढ़ाकर आपको उद्धतेश्वर महादेव का नाम लेते हुए 108 सरसों के फूलों को शिव जी की शिवलिंग के ऊपर अर्पित करना है। अर्पित करने के बाद आपको भगवान से प्रार्थना करना है। जिस काम के लिए आप इस उपाय को कर रहे हैं वह काम, यह मनोकामना आपको शिव जी के सामने बोल देना है। इस उपाय को आप किसी की बीमारी के लिए भी कर सकते हैं। कोई लंबे समय से बीमार है, अस्पताल में उसका ऑपरेशन चल रहा है या इलाज चल रहा है, तो उसके इलाज के लिए सफलता, मतलब उसका इलाज सही तरीके से हो जाए, उस जगह पर भी आप लोग जो है कि शिवलिंग के ऊपर 108 सरसों, सरसों के फूल चढ़ाकर, एक एक करके चढ़ाकर उदितेश्वर महादेव का नाम लेते हुए अपनी मनोकामना को बोलते हुए उस जगह पर भी आप इस उपाय को कर सकते हैं। बहुत ही अचूक उपाय है, करके जरूर देखिए। सिर्फ वसंत पंचमी के दिन आप इसको, इस उपाय को करना है। साथ ही दोस्तों, सरसों के फूल में आपको कंफ्यूजन होगी कि भाई सरसों का फूल कौन सा होता है। दोस्तों, आपने देखा होगा कि जब गेहूं की जो बालियां होती हैं, मतलब जहां पर खेतों में गेहूं बोया जाता है, उसके बीच बीच में आपको हरे हरे से फूल दिखते होंगे, वो सरसों होती है। जो आप लोग जिस सरसों को आप अपने घर के नाश्ते में डालते हैं या अपनी सब्जी में डालते हैं, वो जो छोटी सरसों के दाने होते हैं ना, वही सरसों जब उगाई जाती है तो उसका जो पेड़ होता है, उस पेड़ में जो है फूल होते हैं पीले कलर के। मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ, पीले कलर के फूल होते हैं। वह फूल आपको तोड़ लेना है या सरसों का पूरा पेड़ उखाड़ लेना है, उसमें से आपको 108 जो है फूल निकाल लेना है और उनको लेकर शिव जी के मंदिर में जाना है, फिर इस उपाय को करना है। मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे कि कैसे 108 आपको फूल लेना है सरसों के। सरसों के फूल वही होते हैं जो कि गेहूं के जो खेत होता है उनके जो बीच में उगते उगे रहते हैं। तो कीजिए इस काम को, कोई भी समस्या है कमेंट करके पूछ सकते हैं। ओम नमः शिवाय, jaybholebaba, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।